हेलो गाइस, तो एक बार फिर से स्वागत हो गया एक नई और शानदार सी वीडियो में। और आज शानदार सी वीडियो में मैं एक टेक्नो गेमर भाई का खेला हुआ एक शानदार गेम जिसका सेकंड पार्ट आ चुका है, उस गेम गेम को लाया हूँ। उस गेम का नाम है mr meat prison break. और आज मैं आपको mr meat की पूरी स्टोरी लाइन बताने वाला हूँ, तो वीडियो को देख के एंड तक। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। तो गाइस mr meat की अगर मैं आपको वो स्टोरी बताऊं जो आप खेलने वाले हैं, तो उसकी मोटी मोटी स्टोरी ये है कि mr meat एक दानव होता है जो लोगों को मार के उनको सुअर बना देता है। यही नहीं, वो उनको सुअर बना के उनसे काम करवाता है और उनको मार के उनका मांस खाता है। तो ये mr meat की एक मोटी मोटी स्टोरी है। और उसके अंदर आपको क्या करना होता है, आपको एक लड़की को छुड़ाना होता है। यही नहीं, अब दूसरे पार्ट में आपको प्रिजन ब्रेक करना होता है, यानी प्रिजन से सब लोगों को छुड़ाना होता है और mr meat को उसके अंजाम तक पहुंचाना होता है। तो गाइस ये इसकी मोटी मोटी स्टोरी है जो आपको गेम में करना होता है और जो आप करते हैं। लेकिन गाइस इसके साथ एक और स्टोरी है mr meat की जो आपको नहीं मालूम होगी। वो स्टोरी ये है कि mr meat ऐसा दानव बना कैसे। तो चलिए आज वो स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। गाइस mr meat जो था उस वो शुरू से इतना दैत्यकार जानवर नहीं था, यानी वो पहले एक नॉर्मल इंसान था, जैसे आप इंसान हो, मैं इंसान हूँ, हम सब एक इंसान हैं। गाइस उस उसका असली नाम था जॉन मैंशन। जी हाँ गाइस, वो जॉन मैंशन था जिसे mr meat के नाम से भी जाना जाता था। अब गाइस उसको mr meat के नाम से क्यों जाना जाता था, क्योंकि गाइस वो उसने meat का बीच में धंधा शुरू कर दिया था और अपनी दुकान का नाम उसने रखा था mr meat. तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि इसकी स्टोरी क्या है। गाइस mr meat meat की एक वाइफ थी और दो बच्चे थे और वो अपना बिजनेस करता था लकड़ियों का, और लकड़ियों का बिजनेस बहुत ही शानदार चलता था और बहुत ही टॉप क्लास चलता था। वो बिजनेस करता रहता था और बहुत उसको अच्छी आय हो रही थी। उसका घर थोड़ा सुनसान एरिया में था, इस वजह से उसको कोई दिक्कत नहीं थी। वो अपनी फैमिली के साथ बड़ी खुशी खुशी रहता था। लेकिन एक बार की बात है, उसकी फैमिली में उसकी वाइफ को ड्रग्स की आदत लग गई और उसको ड्रग्स की आदत इतनी बुरी लगी गाइस कि वो ड्रग्स लेने लग गई और नशा करने लगी। उसने इतना ज़्यादा नशा किया कि वो नशे में डूब गई। ये देख के mr meat को बहुत ही बुरा लगा और mr meat को बहुत ही बहुत ही लज्जा आई। इसके बाद mr meat ने अपनी वाइफ को ड्रग्स लेने के लिए मना किया और जिससे उसकी वाइफ नाराज़ होकर उस चली गई। और उसके बाद लगातार उसमें और उसकी वाइफ में कॉन्फ्लिक्ट्स होने लग गए। वो कॉन्फ्लिक्ट्स इतने ज़्यादा बढ़ गए, इतने ज़्यादा बढ़ गए कि कुछ ही महीनों में mr meat की वाइफ जो थी वो उसे छोड़ के चली गई अपने दोनों बच्चों को लेके, जिससे mr meat एकदम अकेला हो गया है। जब mr meat अकेला हो गया तो उसको उसको कुछ भी नहीं सूझा और उसने शराब पीना शुरू कर दिया। उसने इतनी ज़्यादा शराब पी गाइस कि वो नशेड़ी नंबर वन बन गया अपनी वाइफ की तरह बिल्कुल ही। गाइस थोड़े थोड़े ही दिनों में mr meat के पास खबर आई कि उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी है और उसके बच्चों को गवर्नमेंट ने ऑर्फनेज यानी अनाथ आश्रम में रखने का फैसला ले लिया है। जिसके बाद उस वो और ज़्यादा दुखी हो गया क्योंकि mr meat भी नशा करता था, इसलिए गवर्नमेंट ने उसके बच्चों को mr meat को ना देने का फैसला किया, जिस वजह से mr meat और उदास रहने लगा। और वो इतना ज़्यादा उदास और डिप्रेशन में चला गया कि उसने अपना धंधे पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, जिस वजह से उसका बिजनेस बहुत ज़्यादा डूब गया। उसका बिजनेस इतना डूब गया कि उसके पास खाने पीने के लाले पड़ गए और इससे सबक सबक लेके उसने सोचा चलो थोड़ा बहुत कोई दूसरा बिजनेस किया जाए। उसके लिए उसके पास पहले बिजनेस से जमा हुई हुई कुछ धनराशि थी, इसको इकट्ठा करके उसने एक नया meat का बिजनेस शुरू किया। उसने एक शॉप खरीदी और वहाँ meat बेचना शुरू किया और उस दुकान का नाम रखा mr meat. और गाइस उसके बाद उसकी वो दुकान भी बहुत अच्छी चलने लगी। वो उस पर पॉर्क और पॉर्क चॉप बेचा करता था, यानी सुअर का मांस और नॉर्मल मांस मांस बेचा करता था। ऐसा करते करते उसको बहुत लंबा समय हो गया। उसकी पड़ोसी की जो लड़की है पड़ोस की, एमिलिया क्लार्क, वो उसके साथ काम किया करती थी और वो उसको टेस्टी बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स लैब में डिज़ाइन किया करती थी जो mr meat की meat फ्रेंचाइजी meat की फ्रेंचाइजी में थी और वो उसके अंदर उसे डिज़ाइन किया करती थी। बिजनेस इतना अच्छा चला और mr meat अपने बिजनेस में इतना ज़्यादा बिजी हो गया कि mr meat ने सोचा चलो इस बिजनेस को और तीन दुगनी रात चौगनी तरक्की देते हैं। और उसने उसने बोला कि ऐसा करते हैं हम इंसानों को मार के उसके मांस को पॉर्क के साथ मांस के साथ मिला के खिला बनाते हैं और इसका फार्मूला तुम तैयार करोगी। एम, एमिली ये सब करने करने के लिए मना कर दिया और वो बिफर गई। जब वो बिफर गई तो mr meat को बहुत गुस्सा आया, पर, पर mr meat ने शुरुआत में उससे कुछ नहीं कहा। वो उसकी नौकरी छोड़ के जा चुकी थी। mr meat ने एक बार शांति से बैठ के ये दिमाग लगाया कि वो उसको अपने घर पे बुलाएगा, उसको किडनैप कर लेगा। यही नहीं, उसके बाद उसने अगले दिन उसको अपने घर पे खाने पे बुलाया और खाने पे बुलाने के बहाने उसको किडनैप कर लिया। गाइस ये है इसका पहला पार्ट जिसमें आपको इस लड़की एमिलिया क्लार्क को छुड़ाना होता है mr meat के पंजे से। तो गाइस अब बताते हैं कि उसको छुड़ाने के बाद क्या हुआ। गाइस जब उसने उसको छुड़ाया तो उसने पुलिस में जाकर कंप्लेंट कर दिया और mr meat अरेस्ट हो गया। जब mr meat meat अरेस्ट हुआ तो उसे सेंट्रल जेल में भेज दिया गया, जहां इतनी सख्त पहरेदारी थी कि पूरी इतनी बड़ी जेल में अकेला mr meat ही काम करता था। और mr meat इतना शातिर था कि वो अपने साथ अपनी कंपनी का कुछ meat meat के टुकड़े भी ले गया, जिसे उसने जेल में बड़े संभाल के रखे। और यही नहीं, कुछ समय जब वो जेल में था और तो उस तो उस दौरान उसने अपनी meat की सुरक्षा के लिए कि कुछ संतरी मंत्री उसे पकड़ ना ले, उसने meat के टुकड़े छुपाए, जिस वजह से meat के टुकड़े सड़ गए और उसमें कुछ बैक्टीरिया पनप गए, जिस वजह से जो बहुत ही खतरनाक बैक्टीरिया थे। अब mr meat ने जेल में अकेले में वो बैक्टीरिया वाले जो चिकन थे वो खा लिए गाइस, और जैसे ही उसने वो चिकन और यानी वो मांस खाया, वो एक खतरनाक दैत्य में बदल गया। उन वायरसेस की वजह से ऐसे ज़ॉम्बी बन गया जो ये जो सबको मार के खाना चाहता है। उसके बाद उसने सबसे पहले उस लड़की को मजबूर किया कि वो उस उसके लिए वो फार्मूला तैयार करे जिससे लोगों को सुअर बनाया जाता है। और यही नहीं, उसने फिर लोगों को पकड़ के खाना भी शुरू कर दिया।
उसने उस लड़की को पकड़ा और उससे सुअर का फॉर्म, सुअर बनाने का फॉर्मूला बनवा लिया। उसने तमाम तरीके के लोगों को सुअर बनाया, उस लड़की को अपनी कैद में रखा और गाइस वहीं से आपको उसको कैद से छुड़ाना होता है। और आप जब उसे कैद से छुड़ा लेते हैं तो mr meat को पुलिस अरेस्ट कर लेती है और जब पुलिस अरेस्ट कर लेती है तो उसे जेल में रखती है, जहां उसे सजाए मौत होने वाली होती है। और गाइस जब सजाए मौत होने वाली होती है तो उस दौरान mr meat क्योंकि बहुत खतरनाक दैत्य में बदल चुका था तो वो वहाँ वहाँ से भाग जाता है और पूरे जेल को बहुत ही खतरनाक हॉन्टेड हाउस में बदल देता है। और यही नहीं, वो जेल में बैठे सभी इंसानों को एक सुअर में यानी पिग में बदल देता है और आपको वहाँ से mr meat को हटा भगाना होता है और वहाँ सभी लोगों को नॉर्मल करना होता है। तो गाइस ये थी इसकी full story line. I hope आपको स्टोरी लाइन पसंद आई होगी। अगर स्टोरी लाइन पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपको कोई क्वेरी है तो कमेंट करके जरूर लिखिए, मैं हाजिर हो जाऊंगा आपकी क्वेरी लेके। तो आज के लिए इतना guys, thank you very much, tata bye.